दिपिका की आखों में आए आसू कहां कभी किसी मा को जच मत करना दिपिका कक्कर की जिंदगी एक खुली किताब की जैसी है अक्ट्रिस व्लोग के जरीए अपनी परसनल लाइफ से जुड़ी बाते लोगों को बताती रहती है अक्ट्रिस ने हाल ही में मादर डे वाला व्लोग अपने इंस्टेग्राम पर शेर किया जहां उन्होंने पहले अपनी मां सासुमा और दोनों खाला को लेकर पैंपरिंग के लिए निकल पड़ी और बाद में सब को शॉपिंग भी करवाई अक्ट्रिस का बॉंड अपनी सासुमा के साथ बहुत खूपसूरत है लेकिन सोशल मीडिया पर अकसर दिपिका की सास यानी शोयब की मां की आलोचना की जाती है हाला कि दिपिका ककर ने कई बार ये बात कही है कि उनको ससुराल में सभी का आशिरवाद मिला है हाल ही में वो इस बारे में बात करते करते वो अच्चानक से भावख हो जाती है और उस पल को याद करती है जब ट्रोल्स ने उनकी सास को बार बार जच किया था दिपिका ने कहा कि उनकी मा और सास दोनों उनके लिए ताकत रही है उन्होंने कहा कि समाज के बड़े वर्ग ने उनकी सास की आलोचना की है लेकिन सचाई ये है कि उनकी सास पहुत प्यारी है ये कहते होए दिपिका की आँखों में आंसु आ जाती है वो कहते है कि कभी किसी की मां को जच नहीं करना चाहिए ये बहुत गलत है दिपिका की इस जेस्टर को उनके फैंस काफी पसंद कर रहे है आपको कैसी लगती है दिपिका? बताए हमें कमन बॉक्स में and also do follow, like and subscribe to TeleMasala on Facebook, Instagram and YouTube